हेलो गाइस तो आज हम कोलेस्ट्रॉम मिल्क की स्वीट बनाएँगे। तो जो ये मिल्क होता है वो हमारे गाय या भैंस जो फ़र्स्ट मिल्क देती है उससे ही बनती है। तो ये बहुत ही खाने में हेल्दी होती है तो आपको ये मिल्क मिले तो ज़रूर ट्राई करना। तो ये मैंने वो मिल्क लिया है, कोलेस्ट्रॉम मिल्क, पहला दूध होता है वो गाय या भैंस का। और उसके साथ में जो हमारा नॉर्मल वाला दूध होता है वो मैंने थोड़ा सा ऐड किया है, देखो आप डिफरेंस देख सकते हो। और इसको हम ऐड करेंगे थोड़ा सा और बाद में हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। और हमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी मैं ऐड कर रही हूँ, आपको अच्छा लगे तो ही ऐड करना। और इन सबको अब अच्छे से इसमें मिलाएँगे। ये बनने में बहुत ही इजी होती है। और ये देखो हमारी जो शुगर है वो मेल्ट हो चुकी है। तो अब इसको मैं एक प्लेट में लूँगी और स्टीम करने के लिए रख दूँगी। जो हमें ढोकला बनाते हैं उसी तरह हम इसको स्टीम करेंगे। ये मैंने बर्तन में रख दिया है स्टीम करने के लिए। तो ये पाँच मिनट में ही बन के रेडी हो जाती है। तो ये बहुत ही इजी है बनने में और फटाफट बन भी जाती है। देखिए दोस्तों, ये हमारी पाँच मिनट में बन के रेडी हो चुकी है। इसको हम बरी भी बोलते हैं। और इसको मैं पीस में कट कर लूँगी। देखो कितनी फ्लफ़ी बनी है। देखिए हमारी जो स्वीट है वो बन के रेडी हो चुकी है।